हाय फ्रेंड्स, कल से नवरात्रे शुरू हो रहे हैं और Navratra ke 9 दिनों में, कल से लेकर के अगले नवमी तक, मतलब नवमी जो आ रहा है 9 दिनों में आपको कात्यायनी माँ के मंत्र का जाप करना है। जिन लोगों की शादी नहीं हो रही है, जिन लोगों की Arrange marriage नहीं हो रहे हैं, रिश्ते अच्छे नहीं मिल रहे हैं, रिश्ते आ नहीं रहे हैं, या फिर जो अपने किसी मनचाहे वर से शादी करना चाहते हैं, मतलब स्पेसिफिक पर्सन से शादी मैनिफेस्ट कर रहे हैं, उन सब के लिए ये मंत्र बहुत पावरफुल है। इन 9 दिनों में आप सुबह जब देवी माँ की पूजा अर्चना करते हैं उसी समय पूजा के स्थान पे बैठ जाइए। अगर जिसके घर में पूजा नहीं हो रही है तो क्या वो कर सकते हैं? आप बिल्कुल कर सकते हैं। आप कहीं शांति की जगह में नहा धो के स्वच्छ कपड़े पहन के ही इस मंत्र जाप को करेंगे। अगर सुबह कर सक-, अ, कर सकते हैं तो कर लीजिए, और अगर सुबह नहीं कर सकते हैं तो आप शाम के समय भी कर सकते हैं। जिस समय शाम की संध्या की आरती होती है उस टाइम पे भी आप इस मंत्र को आसानी से बैठ के कर सकते हैं। बहुत सिंपल सा और बहुत सरल सा मंत्र है ये। ओम क्लीम कात्यायनी महामाये महायोगिन्यधीश्वरी नंद गोपसुतम देवी पतिम में कुरुते नमः क्लीम ओम। ठीक है, सो ये बहुत, अ, सिंपल सा मंत्र है और इस मंत्र की चैंटिंग मेरे ज्ञान 24 के चैनल पे है 108 बार। ठीक है, सो इसी चैनल पे आप आराम से इस मंत्र की चैंटिंग का जो लिंक है मैं, अ, इस वीडियो के, अ, डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी ताकि आप लोगों के लिए इजी रहे। अगर आप 108 मंत्र की चैंटिंग के साथ साथ चैंटिंग कर रहे हैं तो कर लीजिए, अगर आप खुद अपनी माला घुमा के 108 बार चैंट करना चाहते हैं तो कर लीजिए। ठीक है, आप ध्यान रखिएगा, अ, कि जब भी आप इन मंत्रों की चैंटिंग स्टार्ट करो, जैसे आप कल बैठोगे पूजा पे और पूजा पे बैठो, या फिर जिसके घर में पूजा नहीं हो रही है कहीं एकांत जगह में बैठ के इन मंत्रों की का जाप शुरू करेंगे, तो आप हल्दी, थोड़ी सी हल्दी अपने हाथ में रख के जाप करेंगे। ठीक है, अगर आप सीधे हाथ से माला फेर रहे हैं तो उल्टे हाथ में थोड़ी सी हल्दी, मतलब आप लगा लो 2 चुटकी हल्दी आपके मुट्ठी में रहेगी, वो मुट्ठी बंद रहेगी और सीधे हाथ से आप माला फेरते हुए जाप करोगे। ठीक है, अगर इनकेस आप माला से जाप नहीं कर रहे हैं, वीडियो के साथ कर रहे हैं, तो भी आप अपने उल्टे हाथ में ही, मतलब जो हमारा लेफ्ट हैंड होता है उस लेफ्ट हैंड में 2 चुटकी हल्दी रख के और फिर इस मंत्रों का जाप 108 बार करेंगे। ठीक है, आप वीडियो के साथ कर रहे हैं तो आपको काउंट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि वीडियो में ऑलरेडी 108 बार है, आप उसके साथ साथ कर सकते हैं। अगर आप वीडियो के साथ नहीं कर रहे हैं, खुद माला से कर रहे हैं, तो 108 बार का ध्यान रखिएगा। और जब आप ये मंत्र की चैंटिंग कर लोगे तो ये जो हल्दी आपके हाथ में है इसको क्या करना है, इसको आप माता रानी के चरणों में अर्पित कर देंगे, वहां पे डाल देंगे, जहां पे पूजा का स्थान है वहां पे माता रानी के चरणों में ये हल्दी आप चढ़ा देंगे। जिसके घर में पूजा नहीं हो रही है वो क्या करेंगे, वो आपके घर के का जो भी पूजा स्थान है वहां पे चढ़ा दीजिए। अगर बिल्कुल ही कोई पूजा स्थान नहीं है, आप, अ, जैसे लोग पीजी में रहते हैं तो उनके लिए दिक्कत है, तो वो क्या कर सकते हैं, अगर तुलसी का पौधा है आपके घर, आपके, अ, जो भी ये हॉस्टल में अगर आप रह रहे हैं वहाँ पे अगर कोई तुलसी का पौधा डेफिनेटली होगा, आप वहाँ पे उस तुलसी के पौधे में इसको डाल दीजिए हल्दी को, ठीक है। सो बहुत क्लियर है। इस तरह से करके आपको करना है 108 बार। और फिर जब आप ये हल्दी चढ़ा रहे हैं उस टाइम पे अगर आप चाहें तो कोई स्पेसिफिक पर्सन है तो उनके लिए आप प्रार्थना कर सकते हैं। प्रार्थना कभी प्रेजेंट या पास्ट टेंस में नहीं होती है, प्रार्थना रिक्वेस्ट की तरह होती है। तो रिक्वेस्ट करते हुए आप माता रानी से प्रार्थना कीजिए और अपनी शादी के लिए आ, कि हमारी सो एंड सो पर्सन से शादी हो जाए, ये आशीर्वाद मुझे दीजिए। इस श्रद्धा, इस विश्वास के साथ 9 दिन आप लोगों को कात्यायनी माँ का मंत्र की आ, कात्यायनी माँ के मंत्र का जाप करना है, ठीक है। ये मंत्र आप लोगों को बहुत जल्दी, आप लोगों के अगर किसी किसी के कुंडली में भी कुछ ग्रहों नक्षत्रों की बातें चलती रहती हैं कि उसकी वजह से शादी नहीं हो रही है, तो ये मंत्रों में इतनी ताकत होती है कि उन सब ग्रहों नक्षत्रों में जो रुकावटें पैदा हो रही हैं उनकी वजह से उन सब रुकावटों को दूर करते हैं, ब्लॉकेजेस को हटाते हैं एंड फिर यस शादी की बात बनती है। आपके सोलमेट्स आपसे डायरेक्टली आके मिलते हैं, राइट। या फिर जो आपका मनचाहा कोई इंसान है जिससे आप विवाह करना चाहते हैं तो उसके साथ योग बनते हैं, उसके साथ चीज़ें अलाइन होती हैं, चीज़ें वैसा कुछ ब्लेस मिलती है, ब्लेसिंग मिलती है आपको कि अगर पेरेंट्स राज़ी नहीं हो रहे तो वो राज़ी हो जाएं। मतलब किसी भी तरह की अड़चन होती है वो ख़त्म होती है और फिर शादी होती है, डेफिनेटली होती है। इसके बहुत सारे रिजल्ट्स मिले हुए हैं, बहुत सारे लोगों की शादियां हुई हैं इस मंत्र को करने से। तो जो लोग भी शादी मैनिफेस्ट कर रहे हैं किसी से भी, कल से लेके 9 दिन तक मिस ना करें। अगर कुछ लोग बीच में वीडियो देख रहे हैं, कल स्टार्टिंग से नहीं देख पाए हैं, तो जिस दिन से भी आपने स्टार्ट किया है उस दिन से प्लीज़ करना स्टार्ट कर दीजिए। ज़्यादा सोचिए मत, लेकिन मंत्रों का जाप स्टार्ट कीजिए और जिस तरह से जिस विधि से बताया है मैंने वैसे कीजिए, डेफिनेटली शादियाँ होंगी, ज़रूर होंगी और आपके मनपसंद पर्सन से ही होगी। सो, इसी के साथ विदा लेती हूँ। Navratra की आप सबको बहुत सारी ढेरों शुभकामनाएं।